Hey students, welcome back to my channel. Hope you all are fine and safe. So our today's topic is plant molecular biology and biotechnology. मतलब कि biotechnology AGRICULTURE में क्या होती है। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता है कि हम बैचलर्स और मास्टर्स करते हैं biotechnology में, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता है कि एग्रीकल्चरल biotechnology भी होती है। तो ये वीडियो आज उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। तो देखिए, जब हम चार साल का अंडर ग्रेजुएशन कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं AGRICULTURE में, मतलब जब हम एक AGRICULTURE की हमारे पास डिग्री होती है जो कि एक प्रोफेशनल कोर्स है चार साल का, उसके बाद हम एंट्रेंस एग्जाम देते हैं मास्टर्स के लिए। अगर हमें मास्टर्स मतलब एमएससी करना है तो, तो उसमें हमें रैंक के अकॉर्डिंग, अगर हम एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं किसी स्टेट की यूनिवर्सिटी के लिए, तो हमें हमारे रैंक के हिसाब से सब्जेक्ट मिलता है। अगर हमें पर्टिकुलर एग्रीकल्चरल biotechnology चाहिए, हम अगर उसमें मास्टर्स कर रहे हैं तो उसे हम plant molecular biology and biotechnology कहते हैं। तो आइए देखते हैं कि plant molecular biology and biotechnology AGRICULTURE में क्या है। तो ये एक ब्रांच है AGRICULTURE की जिसमें हम मास्टर्स करते हैं। इसमें हम जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनका यूज़ करके डिज़ायर्ड प्रोडक्ट्स बनाते हैं और मॉडिफाई करते हैं उस प्रोडक्ट को फॉर अ प्रैक्टिकल पर्पस। इसके जो फादर है वो है कार्ल एरिकी, जो एक हंगेरियन एग्रीकल्चरल इंजीनियर थे, जिनके अनुसार जो biotechnology का मतलब है और जो biotechnology का लिटरली जो मतलब है कि production of products from raw materials with the aid of living organisms. Okay, जैसे कि हम आप जानते ही होंगे कि जो biotechnology है उसकी बहुत सारी ब्रांचेस है, जिसमें से एक है ग्रीन biotechnology, जिसका मतलब होता है एग्रीकल्चरल biotechnology. तो वही आज हम देख रहे हैं कि वो क्या है। तो ये बहुत सालों पहले जब एग्रीकल्चरल biotechnology जब साइंटिस्ट जानने लगे, जब इसके बारे में और अच्छे से पढ़ा, जब स्टडी होने लगी, तो जब based on understanding of DNA, मतलब जब डीएनए के बारे में अच्छे से समझ आने लगा, जब अच्छे से हम उसमें स्टडी करने लगे, तो साइंटिस्ट ने बहुत सारे, अ, डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशंस निकाले to increase the agricultural productivity. तो यहीं से फिर जो एग्रीकल्चरल biotechnology है वो बढ़ते गया। फिर हम इसमें देखते हैं कि ये एग्रीकल्चर biotechnology टेक्निक्स का एक सेट होता है use to adapt plants for specific needs और अपॉर्चुनिटीज़। मतलब इसमें हम टेक्निक्स और डिफरेंट डिफरेंट टूल्स का यूज़ करके जो क्रॉप्स होते हैं, प्लांट्स, फर्टिलाइजर्स, सीड्स और जो इनपुट्स जो हम AGRICULTURE में लगाते हैं क्रॉप्स और प्लांट्स के लिए, उसकी स्पेसिफिक नीड्स के हिसाब से हम उसमें उसके जीनोम में उसके जो जेनेटिक जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसको मैनिपुलेट करके उसमें हम उसको अल्टर करके हम उसको और अच्छा बनाते हैं ताकि हमें उससे बेनिफिट मिल सके और उस क्रॉप और प्लांट के यील्ड, क्वांटिटी और क्वालिटी को भी बेनिफिट मिल सके। जो प्लांट बायोटेक्नोलॉजीज है that assist in developing new varieties and traits include genetics and genomics, marker assisted selection and transgenic crops.
मीन्स हम जो प्लांट बायोटेक्नोलॉजिस्ट होते हैं या जो इस फील्ड में काम करते हैं वो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स और टूल्स का यूज़ करके, जैसे कि मार्कर असिस्टेड सिलेक्शन और ट्रांसजेनिक क्रॉप्स क्रिएट करके और जेनेटिक्स और जीनोमिक्स यूज़ करके उसकी स्टडी करके हम जो क्रॉप्स और जो प्लांट्स रहते हैं, सीड्स और जो फर्टिलाइजर्स रहते हैं, प्लांट्स क्रॉप्स की न्यू न्यू वैरायटी को डेवलप करते हैं, उसमें जो हम अपने इच्छा अनुसार उसमें और जो आवश्यकता अनुसार प्लांट और क्रॉप्स की हम उसमें ट्रेड्स इंट्रोड्यूस कर सकते हैं उस प्लांट और क्रॉप में, ताकि उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी भी अच्छी हो सके। यहाँ ट्रेड्स का मतलब होता है कैरेक्टर्स। वैसे कैरेक्टर्स हम प्लांट और क्रॉप को दे सके, मतलब जैसे उसमें फ्लेवर, उस उसके फ्लावर का कलर, जैसे उसका अरोमा, उसका ग्रोथ रेट, उसका size of harvested products and resistant to diseases and pest. तो ये सारी चीज़ें जो ट्रांसजीन क्रॉप पोजेस करता है, मतलब वो क्रॉप जिसको हमने लेबोरेटरी कंडीशन में बनाया है, तो ये हम biotechnology की मदद से करते हैं। जैसे एक एग्जांपल हम बीटी कॉटन देख सकते हैं, जो कि एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट है जो डेवलप किया गया है बुलवॉर्म जो इंसेक्ट है उसके अगेंस्ट। तो अब हम देखते हैं कि how is biotechnology used in agriculture. तो जो एप्लीकेशन होता है biotechnology का एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व्स साइंटिफिक टेक्निक्स, मतलब जो biotechnology है उसका यूज़ हम एग्रीकल्चर में किस तरीके से करते हैं। तो जो बहुत सारे साइंटिफिक टेक्निक्स है, जो बहुत सारे साइंटिफिक टूल्स हैं, उनका, उनकी मदद से हम biotechnology का यूज़ एग्रीकल्चर में करते हैं, ताकि जो हम मॉडिफाई कर सके, अच्छे अच्छे ट्रेड्स डाल सके, अच्छी प्रोडक्ट, प्रोडक्टिविटी, क्वांटिटी और क्वालिटी हो सके किसी प्लांट की, क्रॉप की, लिविंग ऑर्गेनिज्म की। तो इसमें हम जो, जो टेक्निक्स और जो टूल्स है जो इसमें इन्वॉल्व करते हैं तो वो क्या है, जैसे genetically modified organism, BT cotton, ये सब हम डेवलप करते हैं टेक्निक्स और टूल्स से। पेस्ट रेजिस्टेंस प्लांट का डेवलप करते हैं। It helps in modifying plants, animals and micro organisms and improve their agricultural productivity. तो जो बहुत सारे टूल्स और जो डिफरेंट टेक्निक्स होती है उसमें से जो टेक्निक्स है वो कौन-कौन सी रहती है, तो जैसे टिश्यू कल्चर हम माइक्रो प्रोपोगेशन करते हैं लेबोरेटरी कंडीशन में, ट्रांसजेनिक्स, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन करते हैं, आरएनए इंटरफेरेंस, जीनोमिक एडिटिंग होती है, मॉलिक्यूलर मार्कर्स का यूज़ करते हैं हम इसमें, इसमें हम ऑटोक्लेव का यूज़ कर, करते हैं ताकि स्टरलाइज कर सकें हम ग्लासवेयर्स को। आ, हम पीसीआर पॉलीमराइज चेन रिएक्शंस इसमें होता है उसका यूज़ करते हैं। देन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस होता है। Then हम जो मिक्सचर्स रहते हैं मिक्सचर्स को सेपरेट कैसे कर सकते हैं अलग अलग फेजेस में, तो वो हम क्रोमेटोग्राफी से मतलब हम करते हैं, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम उससे ये भी देख सकते हैं, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक से हम देखते हैं कि आ, किसी जैसे सपोज एक लीफ है तो उस लीफ में आ, कितने पिगमेंट्स है, उस पिगमेंट्स के कौन-कौन से कलर है, तो जिस जो मिक्सचर से वो लीफ बनी है तो उस मिक्सचर को हम एक्सपेरिमेंट से क्रोमेटोग्राफी के थ्रू सेपरेट करके देख सकते हैं। तो क्रोमेटोग्राफी के भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स होती है उसमें भी। सो हम ऐसे देखते हैं कि कैसे biotechnology एग्रीकल्चर में यूज़ हुआ है, तो इससे बहुत जो कंज्यूमर्स, प्रोड्यूसर्स सबको इससे बेनिफिट मिलता है।
Then हम देखते हैं कि अब इसका एडवांटेज क्या हुआ। तो जो जो एप्लीकेशन हुआ biotechnology का एग्रीकल्चर में has resulted benefits to farmers, producers and consumers. Biotechnology has helped to make both insect pest control and weed management safer and easier while safeguarding crops against diseases. मतलब जैसे जैसे हमने बहुत सारे टूल्स और साइंटिफिक टेक्निक्स का यूज़ करके biotechnology की मदद से एग्रीकल्चर को डेवलप किया, क्रॉप्स और प्लांट सीड्स और जितने भी इनपुट्स जो हम एग्रीकल्चर में क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए लगाते हैं उसको इम्प्रूव किया, क्रॉप की डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ हमने बनाई लेबोरेटरी कंडीशन में biotechnology की मदद से, तो इसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है हमारे फार्मर्स को, प्रोड्यूसर्स को और कंज्यूमर्स को। Then अब अब इसका गोल क्या है? तो एग्रीकल्चरल biotechnology एक सेट होता है टूल्स का, डिसिप्लिन्स का, जिसका उद्देश्य क्या रहता है, उसका गोल क्या रहता है, ताकि हम मॉडिफाई कर सके ऑर्गेनिजम्स को फॉर अ पर्टिकुलर पर्पस, ताकि हम मॉडिफाई कर सके क्रॉप्स को, प्लांट्स को, सीड्स को, फर्टिलाइजर्स को, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स और टूल्स का यूज़ करके, जिसके कारण जो प्रोड्यूसर्स है, कंज्यूमर्स है, सबको बेनिफिट हो सके, क्रॉप की एक अच्छी हमें पैदावार मिल सके, अच्छी यील्ड, उसकी क्वान्टिटी क्वालिटी अच्छी हो सके, उसका अरोमा, उसका इकोनॉमिक वैल्यू हम बढ़ा सके। हम अपने जो एरिया है, जिस जो जिस क्लाइमेटिक कंडीशन में हम क्रॉप को उगा रहे हैं उसका भी हम अच्छे से यूज़ करके टेक्निक्स टेक्निक्स के द्वारा हम अच्छी पैदावार ले सके उस क्रॉप, उस प्लांट से। That purpose can include anything from coaxing greater yields from food crops to building the natural resistance to certain diseases. फिर when was biotechnology first used in agriculture? तो 1990 में। How long has biotechnology been used in agriculture? तो सबसे पहले 1990 में यूज़ हुई थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो कार्ल एरेकी है, जो कि एक हंगेरियन एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये वर्ड biotechnology दिया था, जिसका मतलब उन्होंने बताया था production of products from raw materials with the use of with the aid of living organisms. तो इन्हीं को फादर ऑफ biotechnology भी कहा जाता है। बट biotechnology पहली बार एग्रीकल्चर में 1990 में यूज़ हुई थी और ये टर्म biotechnology 1919 में दिया गया था। अब कितने समय तक ये biotechnology एग्रीकल्चर में यूज़ हुई और फूड प्रोडक्शन के लिए यूज़ हुई? तो जब first food product of biotechnology, जो कि एक एंजाइम था जो चीज़ प्रोडक्शन के लिए और ईस्ट को, ईस्ट के मतलब and yeast use for baking, तो एक एंजाइम था जो चीज़ प्रोडक्शन के लिए यूज़ हुआ था, ईस्ट जो कि बेकिंग के लिए यूज़ होता है। तो ये पहला प्रोडक्ट था biotechnology का जो कि मार्केट में आया था, अवेलेबल हुआ था इन 1990। Since 1995, farmers have been growing uh, GE crops. Okay.
मतलब जो जेनेटिकली जो जेनेटिक इंजीनियर्ड प्लांट्स है जेनेटिक इंजीनियर्ड जो क्रॉप्स है, उसको जो साइंटिस्ट है वो 1990 जो फार्मर्स हैं वो 1995 से ग्रो करना स्टार्ट कर दिए थे। Then which is the most useful aspect of agricultural biotechnology अब हम एग्रीकल्चर biotechnology करते हैं, हमें इससे फ़ायदा होता है, पर इसका सबसे ज़्यादा यूजफुल एस्पेक्ट क्या है? तो the genetic engineering of plants जो हम करते हैं, जो हम उसके जेनेटिक ऑर्गेनाइजेशन को हम अल्टर करते हैं और उससे जो नया प्रोडक्ट हम आ, लाते हैं, हम उसमें ट्रेड्स में चेंज करते हैं। तो perhaps the most direct way to use biotechnology to improve crop agriculture is to genetically engineer plants that is alter their basic general structure so they have new characteristics that improve the efficiency of crop production. ताकि हम क्या कर सकते हैं, हम इसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग कर सक प्लांट्स की हम करते हैं, उसमें हम अल्टर करते हैं उनका जो बेसिक जेनेटिक स्ट्रक्चर रहता है, ताकि हम न्यू कैरेक्टरिस्टिक्स या ट्रेड्स उसके इम्प्रूवमेंट के लिए प्लांट्स या क्रॉप के प्रोडक्शन के इम्प्रूवमेंट के लिए उसमें हम इंट्रोड्यूस करा सकें। Then अब कौन सी ऐसी एग्जाम्स होती है जिसको हम क्लियर करके एग्रीकल्चरल biotechnology में मास्टर्स कर सकते हैं? तो अगर आपने ग्रेजुएशन अपने अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स कंप्लीट कर लिया है अपना चार साल का, जो कि एक प्रोफेशनल कोर्स है, जिसके बाद हम बैचलर्स इन एग्रीकल्चर हम कंप्लीट करते हैं, तो उसके बाद हम हर स्टेट की, किसी भी स्टेट की यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होती है, जिसे छत्तीसगढ़ में कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होती है, जो पर्टिकुलर उसी यूनिवर्सिटी के लिए होती है जो कि छत्तीसगढ़ में एग्रीकल्चर की है, जो कि आई जी के वी है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। तो उसमें हम वो वाले एग्ज़ाम दे के अपने रैंक के हिसाब से हमें सब्जेक्ट्स मिलते हैं। तो अगर आ, हमें पर्टिकुलर एग्रीकल्चर biotechnology करनी है तो वो हमें हमारे रैंक के हिसाब से सीईटी देने के बाद मिलेगी। Then ICR जो कि Indian Council of Agricultural Research है, ये भी बहुत सारे जो एग्जाम्स है ये ऑल इंडिया लेवल पे होते हैं, इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है। सीईटी में जो कि छत्तीसगढ़ की यूनिवर्सिटी के लिए होता है उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, बट आईसीआर में नेगेटिव मार्किंग होती है। ये एक ऑल इंडिया लेवल का पेपर होता है, इसको जब आप क्लियर करते हैं तो रैंक के हिसाब से आपको ऑल इंडिया में जो भी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके थ्रू आपको किसी कॉलेज में, किसी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलता है। इसको आप किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए देते हैं, बट जो सीईटी होता है जो कि छत्तीसगढ़ में जो हम देते हैं सीईटी, ये यहाँ मैं आपको छत्तीसगढ़ के लिए ही बता रही हूँ सीईटी, तो उसमें जब हम देते हैं तो उसके लिए हमें एक जो मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया है एग्रीकल्चर सीरीज़ की, वहाँ आप जाके देख सकते हैं। तो उसमें आप एक पट, कुछ पर्टिकुलर बुक्स पढ़ते हैं जो कि स्टैंडर्ड बुक्स है और जो आपने चार साल में पढ़ा है उसके सारे मोस्टली सारे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ना रहता है और उसका एक कलेक्टिव और सारे सब्जेक्ट्स का एक पेपर होता है ऑब्जेक्टिव। लेकिन आईसीआर में जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट से आपको मास्टर्स करना है उसके लिए ही आपको एक ही सब्जेक्ट की, एक ही सब्जेक्ट की तैयारी करनी होती है। सपोज अगर आपको सॉइल साइंस से करना है तो आप पर्टिकुलर सॉइल साइंस को ही अच्छे से पढ़ते हैं और फिर उसी का एक सॉइल साइंस का पेपर आप आईसीआर जो कंडक्ट कराता है ऑल इंडिया लेवल में उसको आप देते हैं। फिर उसके रैंक के हिसाब से आपको ऑल इंडिया लेवल पे आ, इंडिया में जो भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपको रैंक के हिसाब से मिलेगी जहां आप अपना एग्ज़ाम जो भी आप, तो फिर आईसीआर जब आप आईसीआर का एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो आईसीआर के एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आपको अपने रैंक के हिसाब से ऑल इंडिया लेवल पे इंडिया में जो भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में आपको वहाँ एडमिशन मिलेगा। Then DBT जो कि डिपार्टमेंट ऑफ biotechnology का वो जो है, ये भी पेपर ऑर्गेनाइज कराते हैं जिसमें ये भी ऑल इंडिया लेवल पे होता है। इसमें भी आपको एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद रैंक के हिसाब से आपको ऑल इंडिया लेवल पे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलता है। So thank you friends, thank you for watching this video. If you have any queries or doubt regarding this video or any of the subject of life science, then you can ask and comment, uh, in the comment section below. So thank you, stay tuned.